पिछले मेने की बात है मैं एक मॉल में शॉपिंग कर रही थी मेरी अल्मोर्ट शॉपिंग हो चुकी थी और मैं बिलिंग काउंटर की तरफ जा रही थी कि तभी मेरी नजर श्वेता पर पड़ी मेरी स्कूल फ्रेंड मैं जट से जाकर उससे मिले मैंने का श्वेता यार तुम यहाँ What a surprise हम इतने सालों बाद मिल रहे थे और वो भी शौपिंग करते हुए स्कूल में हम सर्फ classmates नहीं थे बलकि बहुत अच्छे दोस्ट हुआ करते थे और हमने इतनी classes एक साथ बंक करी थी कि क्या बताऊं अब इतने सालों बाद मिल रहे थे तो हमारी बाते शुरू हो गई हम दोने ने फटाफट से बिलिंग कराई और सामनी वाले कैफे में जाकर अपना अड़ा जमा लिया अब तो जैसे सारी स्कूल की बाते याद करकर कि हम स्कूल डेज में ही पहुँच गए थे मैं और स्कूल डेज में बहुत क्रेजी बाते किया करते थे पता है हम एक दूसरे को क्या बोलते थे कि हम कभी शादी नहीं कराएंगे क्योंकि क्या पता शादी के बाद अगर हमारे पतियों ने हमें नहीं मिलने दिया तो और अब देखो एक ही शहर में रहकर भी हम इतने सालों बात मिल रहे थे मैंने शुटा को याद दिलाया, शुटा तुम्हें याद है, बूर आउल जिसे तुम्हारी वज़े से हमेशा क्लास में पनीश्मेंट मिल जाते थी क्योंकि बात तुम्हें शुरू करती थी उससे और टीचर पकड़ उसे लेती थी शुटा हसने लगी शुटा बहुत चुलबली टाइप की लड़की थी और क्लास में तो उसकी बाते खत्मी नहीं होती थी लेकिन आज जब मैं उसे मिली तो मुझे एक चीज बड़ी अजीब सी लगी वो मुझसे बाते कर रही थी लेकिन फिर भी कुछ चुप-चुप सी लग रहे थी मैंने तो बोल दिया मैंने का शुटा जब से मिले हैं मैं ही बग-बग की जा रही हूँ तुम तो ज़्यादा बात ही नहीं कर रही और स्कुल में तो तुम चुप होने का नाम ही नहीं लेती थी उसने मेरी इस बात का कोई जवाब नहीं दिया खेर मैंने भी बात टालने के लिए उससे पूछा अच्छे यही बताओ तुमारे हस्बन क्या करते हैं उसने का इंजीनियर है काफी बड़ी पोस्ट पर है सुनकर मुझे खुशी हुई कि चलो लड़की अच्छी जगा सैटल हुई है लेकिन जब मैंने उसके आखों में देखा तो मुझे एक अजीब से उदासी दिखी और मैं काफी टाइम से नोटिस भी कर रहे थी कि जैसे ही मैं उससे कोई शादी से रिलेटर बात करती न तो उसके आवाज में एक अजीब सा भारी पन आ जाता मैंने हिम्मत करके पूछी लिया मैंने का श्विता एक बात बताओ तुम खुश तो हो ना नहीं मतलब मैं काफी देर से देख रहे हूँ जैसे ही शादी की कोई बात होती तो तुम थोड़ी उदास से हो जाते हो वो मुस्कुरा दी और बोली कि नहीं यार ऐसे कोई बात नहीं है पर मैं समझ चुके थी कि कुछ तो बात है और फिर ना चाते हूँ भी मुझे उसकी गर्दन से थोड़ा सा नीचे एक नील दिख गया था जिससे उसने चुन्नी से बहुत अच्छे से छुपाया हुआ था लेकिन जब उसका फोन नीचे गिरा और वो उसे उठाने के लिए जुकी तो वो नील मुझे देख गया अब मैं काफी हद तक चीजों को समझ चुके थी मैंने का देखो श्विता हमें की स्वेश अताब्दी की औरते हैं हमें पुराने जमाने की औरतों की तरह ये सब कुछ बरदाश करने की जरूरत नहीं है देखो मेरी बात ध्यान से सुनो मेरी एक बहुत अच्छी दोस्त वो मेने इंपावर्मेंट के लिए काम करती है और वो बहुत बड़ी लॉयर भी है अगर मैं उससे बात करूँगी तो वो तुम्हारी हेल्प जरूर करेगी तुम बस मुझे बताओ मुझसे शेयर करो श्वेता एक गहरी सोच में डूप चुके थी शाद वो इस बात का फैसला कर रही थी कि मुझे बताए या ना बताए मैं उसके तरफ देखी रही थी कि वो अचाने से बोली सुरो काफी लेट हो गया है मुझे लगता कि अब मुझे चलना चाहिए नहीं तो फिर ट्राफिक भी बढ़ जाएगा You take care इतना बोलकर मुझे आने के लिए खड़ी हो गए आप मैं कुछ बोली नहीं सकती थी मैंने का ओके लेकिन अगर कभी भी तुम्हें ऐसा लगे कि तुम मुझे शेर करना चाहती हो तुम मुझे कॉल करना मैंने उसे अपना कार देने के लिए अपने पर्स में हाठ डाला और कार निकालकर जैसे ही नजर उठाकर उपर देखा तो वो जा चुकी थी बिना मेरा नमबर लिए बिना मुझे अपना नमबर दिए उसके बाद मैं काफी देर तक अकेले उस क्याफे में बैठी रही और जंदगी के बारे में सोचती रही मैं जानती थी श्वेता नहीं बताएगी कभी भी किसी को भी मैं भी तो नहीं बता पाई कभी भी किसी को भी किसी का ओày 1 किसी को भी देर बताएगी किसी को भी किसी किसी को भी